Hello guys, welcome back to our channel Simplified Study Official. तो गाइस आज की वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं फाइनेंशियल मार्केट एंड सर्विसेज की बुक से chapter introduction to financial markets. तो आज की वीडियो में हम देखेंगे कि फाइनेंशियल मार्केट्स में क्या क्या इंस्ट्रूमेंट्स यूज़ होते हैं, वो सारी आज की वीडियो में देखेंगे। एंड गाइस इसकी फुल प्लेलिस्ट का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जिसमें सारे चैप्टर्स एंड टॉपिक्स आपको मिल जाएंगे। So without wasting our time let's start the video. तो सबसे पहले हम देखेंगे फाइनेंशियल सिस्टम एंड मार्केट क्या होता है। तो बेसिकली जो फाइनेंशियल मार्केट है ये एक ऐसा मैकेनिज्म प्रोवाइड करते हैं जिसमें हम सेविंग्स को इन्वेस्टमेंट में कन्वर्ट कर देते हैं। फाइनेंशियल मार्केट में हम अपनी जो सेविंग्स हैं, हमारे बचाए हुए पैसे हैं, उसे हम किसी ना किसी सिक्योरिटीज़ में इन्वेस्ट करते हैं। एंड सिक्योरिटी में इन्वेस्ट करने के साथ हमें डिवर्सिफिकेशन की सुविधा भी मिलती है और साथ ही साथ हमें रिटर्न आता है। मतलब हम सेविंग को यहाँ पे कन्वर्ट कर सकते हैं किसमें, इन्वेस्टमेंट में। नेक्स्ट है guys role and function of financial system. क्या क्या रोल एंड फंक्शन है फाइनेंशियल सिस्टम का। पहला है ये एक लिंक प्रोवाइड करता है सेवर्स एंड इन्वेस्टर के थ्रू। इसमें हम अपने जो, अ, सेविंग्स हैं उसे हम यूज़ कर सकते हैं इफेक्टिव एंड एफिशिएंट मैनर में। ये हमें असिस्ट करता है कि किस तरीके से हमें कौन सा प्रोजेक्ट को सिलेक्ट करना है, किसको फाइनेंस करना है, किस प्रोजेक्ट की अभी परफॉर्मेंस देखनी है, ये वो सारी चीज़ें। ये हमें पेमेंट मैकेनिज्म प्रोवाइड करता है जिससे हम एक्सचेंज कर सकते हैं गुड्स एंड सर्विसेज को बेटर वे में। एंड ये हमें ऐसा मैकेनिज्म प्रोवाइड करता है जिसमें हम रिसोर्सेज को ट्रांसफ़र कर सकते हैं अलग अलग जोग्राफिकल बाउंड्रीज़ में। ये हमें हेल्प करता है जिससे हम मैनेज एंड कंट्रोल कर सकते हैं हमारा रिस्क, जो हमने पैसे सेव किए हुए हैं। ठीक है, इसमें हम अलग अलग सिक्योरिटीज़ में लगा सकते हैं, क्योंकि अगर हम एक सिक्योरिटी में लगाएंगे तो चांसेस हैं कि वो हमारा पैसा डूब जाए। अगर हम अलग अलग सिक्योरिटीज़ में लगाएंगे तो उससे डिवर्सिफिकेशन होगी और हमारा पैसे डूबने के चांसेस क्या है, कम होंगे। नेक्स्ट है कंपोनेंट या फिर constitutes of Indian financial system. इसमें चार चीज़ें आ जाएंगी। पहला है फाइनेंशियल इंस्टीट्यूट्स, दूसरा है फाइनेंशियल मार्केट्स, तीसरा है फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट्स या फिर एसेट्स या securities, and fourth one is financial services. सबसे पहले हम देखेंगे फाइनेंशियल मार्केट का क्या मीनिंग है। फाइनेंशियल मार्केट का मतलब क्या होता है, एक ऐसा इंस्टीट्यूट जो हमें financial assets and credit instrument के साथ डील करता है, जिसमें हम different types of currency, cheques, depository and banks का यूज़ करते हैं। ठीक है, फाइनेंशियल मार्केट ब्रॉडली दो, दो तीन पार्ट्स में डिवाइड होता है। पहला है लोन मार्केट एंड दूसरा है ओपन मार्केट। नेक्स्ट गाइस हम देखने वाले हैं क्या क्या फंक्शन है फाइनेंशियल मार्केट्स का। तो गाइस अगर आपने मेरी सारी वीडियोस देखी होंगी ना फाइनेंशियल मार्केट एंड सर्विसेज की, तो आपको ये सारी चीज़ें जो मैं बता रही हूँ ना, ये सारी चीज़ें पता होंगी, क्योंकि बेसिकली जो ये छोटी छोटी चीज़ें हमें, जो ये छोटे छोटे टॉपिक्स इस चैप्टर में हमें दिए गए हैं ना, ये आगे जाके सारे चैप्टर्स हैं। ठीक है, फंक्शन क्या है फाइनेंशियल मार्केट्स के? To facilitate creation and allocation of credit and liquidity, liquidity and credit की फैसिलिटी इकॉनमी में बनी रहे। एक फाइनेंशियल मार्केट एक ऐसे इंटरमीडिएरी की तरह काम करते हैं जिसमें हम अपने जो सेविंग्स हैं उसे मोबिलाइज कर सकते हैं, बैलेंस इकोनॉमिक डेवलपमेंट कर सकते हैं एंड फाइनेंशियल कन्वीनियंस जो है हम उसे प्रोवाइड कर सकते हैं, और साथ ही साथ वेरियस क्रेडिट नीड्स जो है बिजनेस हाउसेज को हम कर सकते हैं। नेक्स्ट है types of financial markets. Basically दो टाइप्स की आपकी फाइनेंशियल मार्केट होती है। पहली होती है मनी मार्केट एंड दूसरा होता है कैपिटल मार्केट। ऑलरेडी मैंने गाइस आपको वीडियो बना रखी है capital market and money market का डिफरेंस, ठीक है, जो फाइव मार्क्स के लिए वो भी आप देख सकते हो। सबसे पहले पढ़ेंगे मनी मार्केट। तो गाइस मनी मार्केट जो है वो हमें शॉर्ट टर्म फंड्स प्रोवाइड करती हैं। इसका मनी मार्केट का मतलब है वो इंस्टीट्यूशनल अरेंजमेंट जो हमें बोरोइंग एंड लेंडिंग करते हैं, इसमें हम शॉर्ट टर्म फंड्स के लिए करते हैं, ठीक है। मनी मार्केट में लेंडर्स एंड जो कह सकते हो लेंडर एंड बोरोवर को एक जगह मिलती है जहाँ पे वो लेंडर है वो लेंड कर सकता है मनी और बोरोवर बोरो कर सकता है, ठीक है। तो किस इसमें जो मनी मार्केट फंड्स हैं वो शॉर्ट पीरियड के लिए होते हैं, ये एक दिन के भी हो सकते हैं, कुछ हफ्तों के भी लिए हो सकते हैं और मंथ के लिए भी हो सकते हैं या फिर तीन या छः मंथ के हो सकते हैं, ठीक है। डिफरेंट टाइप्स ऑफ इंस्ट्रूमेंट हमारे मनी मार्केट में आते हैं, जैसे bill of exchange, banker acceptance, bonds, जिसे हम नियर मनी भी कहते हैं, मतलब वो सारी चीज़ें जो ईजिली कन्वर्ट हो सकती हैं कैश में, इसलिए मनी मार्केट हमें क्या करती है, लिक्विडिटी प्रोवाइड करती है, ठीक है। नेक्स्ट है guys functions of money market. क्या क्या फंक्शंस हैं मनी मार्केट के। फर्स्ट वन is ये लिक्विडिटी प्रोवाइड करते हैं कमर्शियल बैंक्स को, बिजनेस कॉर्पोरेशंस को, और ये ऐसा आउटलेट प्रोवाइड करते हैं कमर्शियल बैंक, बिजनेस कॉर्पोरेशंस को जिससे हम शॉर्ट टर्म फंड्स क्या कर सकते हैं, रेस कर सकते हैं। और गाइस मनी मार्केट हमें प्रोवाइड करती है जैसे हम शॉर्ट टर्म फंड्स, चाहे वो बिजनेसमैन हो, इंडस्ट्रियल हो, चाहे वो ट्रेडर हो, वो शॉर्ट टर्म फंड्स को रेस कर सकता है। मनी मार्केट हमें शॉर्ट टर्म फंड्स प्रोवाइड करती है, गवर्नमेंट इंस्टीट्यूट को भी इवन ये प्रोवाइड करती हैं। और जो मनी मार्केट ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती हैं क्योंकि इसमें जो फ्लो ऑफ फंड है वो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट यूज़ काम के लिए यूज़ आता है, ठीक है। नेक्स्ट है कंपोनेंट्स और sub market of money market. क्या क्या कंपोनेंट्स हैं मनी मार्केट के? Number one is call market, दूसरा इज़ सेकंड है collateral loan market, third one is acceptance market and fourth one is bill market. सबसे पहले बढ़ेंगे कॉल मार्केट। तो गाइस कॉल मार्केट है क्या, ऐसी मार्केट होती है जो बहुत छोटे पीरियड के लिए होती है और ये मार्केट सेवन डेज से अबव नहीं होती, not exceed seven days. And money market आपको हाई लिक्विडिटी प्रोवाइड करती है, ठीक है। तो गाइस कॉल मनी मार्केट में आपको जो लोन्स है वो बहुत छोटे पीरियड के लिए दी जाते हैं, जिसमें सात दिन से ज़्यादा नहीं होता। ये डे टू डे बेसिस पे भी हो सकते हैं, चौबीस घंटे के लिए भी हो जाते हैं। और इसके लिए कोई कोलेटरल सिक्योरिटी यानी कोई चीज़ गिरवी रखने की आपको इस चीज़ में ज़रूरत नहीं है, ठीक है। कॉल मार्केट आपको हाई लिक्विडिटी प्रोवाइड करते हैं क्योंकि ये काफ़ी शॉर्ट टर्म के लिए होती है, ठीक है। नेक्स्ट है collateral loan market. Collateral loan market का क्या मतलब है, आपको लोन मिलेगा, आपको कुछ कोलेटरल रखना पड़ेगा, मतलब कोई चीज़ गिरवी रखनी पड़ेगी। फॉर एग्जांपल आपको कोई वैल्यूएबल एसेट, मान लो आपको कोई बिल्डिंग है, आपको पाँच लाख का लोन चाहिए, आपको अपनी दस लाख या आठ लाख की जो बिल्डिंग है उसे कोलेटरल में रखना पड़ेगा, मतलब गिरवी रखना पड़ेगा, ठीक है। अगर जब आप सारा लोन पे कर दोगे, मतलब जब जो ये इस लोन में क्या होता है, कोलेटरल लोन में जब आप लोन लेते हो तो आपकी जो एसेट आपने जो गिरवी रखा है, कोलेटरल रखा है, उसकी ओनरशिप किसके पास होती है, लेंडर के पास होती है जो आपको पैसा दे रहा है। जब आप सारा जो लोन पे कर दोगे तो आपकी जो ओनरशिप है वो आपको मिल जाएगी। और अगर आप नहीं पे करते, डिफ़ॉल्ट करते हो, तो वो एसेट किसका होगा, लेंडर का होगा। नेक्स्ट एक्सेप्टेंस मार्केट, इसके मैंने वीडियो बनाई है, acceptance market and discount house की भी बनाई है, तो एक बार शॉर्ट में देख लेते हैं। एक्सेप्टेंस मार्केट का मतलब होता है जहाँ पे बिल्स को एक्सेप्ट किया जाता है। जैसे मैंने आपको कहा, जो बाय जो सेलर है वो गुड्स अगर सेल करता है बायर को क्रेडिट बेसिस पे, तो उसको पैसा तो चाहिए नहीं, मेच्योरिटी पे उसको पैसा मिलेगा, उसको काफ़ी डे वेट करना पड़ेगा, तो वो क्या करेगा, एक्सेप्टेंस हाउस के पास जाएगा, जो वो आगे उसकी बिल्स को एक्सेप्ट करेंगे और फर्दर उसको डिस्काउंट किया जाएगा। तो ये भी आपको लिक्विडिटी प्रोवाइड करते हैं, जिसमें सारी ट्रेड ट्रांजेक्शन आपकी आती हैं, ठीक है। नेक्स्ट है इस bills market bill market bill market दो तरह के होते हैं, पहला होता है बिल ऑफ एक्सचेंज एंड दूसरा होता है treasury bills. Bill of exchange एक कमर्शियल पेपर होता है, बिल ऑफ एक्सचेंज रिटर्न किया जाता है अनकंडीशनल ऑर्डर में, ठीक है, और ड्रॉवर ड्रॉई को करता है। बिल ऑफ एक्सचेंज का एग्जाम्पल है, एक्स ने वाई को गुड क्या किए, सेल किए बीस हज़ार पे क्रेडिट पे। तो क्रेडिट गुड्स के लिए ये बिल ऑफ एक्सचेंज ड्रॉ किया जाता है। उसमें लिखा होगा कि हाँ एक्स ने वाई को गुड्स दिए हैं बीस हज़ार एंड वाई को एक्स को पे करना है पंद्रह दिन के अंदर या बीस दिन के अंदर, ठीक है। नेक्स्ट है ट्रेजरी बिल्स। ट्रेजरी बिल्स अब जो होते हैं ये गवर्नमेंट पेपर सिक्योरिटीज़ होती हैं, शॉर्ट टर्म पीरियड के लिए होती हैं एंड इनकी जो ड्यूरेशन होती है मेनली नाइन्टी वन डेज़ की होती है एंड ये एक तरह का प्रोमिसरी नोट होते हैं। जो गवर्नमेंट है वो स्पेसिफिक सम प्रोवाइड करता है आपको स्पेसिफिक डेट के बाद एंड ये सोल्ड किए जाते हैं सेंट्रल बैंक के द्वारा on the behalf of government, ठीक है। एंड ये एक इंपॉर्टेंट आस्पेक्ट है ट्रेजरी बिल्स, क्योंकि इसमें जो फिक्स्ड रेट ऑफ इंटरेस्ट नहीं होता है, ठीक है। नेक्स्ट आपका कैपिटल मार्केट। कैपिटल मार्केट का मतलब होता है वो इंस्टीट्यूशनल अरेंजमेंट जिसे आप बोरोइंग एंड लेंडिंग कर सकते हो लॉन्ग टर्म फंड्स के लिए, ठीक है। हमने मनी मार्केट में क्या क्या पढ़ा, शॉर्ट टर्म फंड्स के लिए। इसमें क्या होता है, मनी मार्केट में शॉर्ट टर्म फंड्स थे, इसमें कैपिटल मार्केट में लॉन्ग टर्म फंड्स हैं, ठीक है। इसमें जो आपका कैपिटल मार्केट है वो एक ऑर्गेनाइज्ड मैकेनिज्म है जो आपको effective and efficient transfer money capital की देता है, फाइनेंशियल रिसोर्सेज देता है एंड इसमें आपके investor, investing parties, individual, institutional saver, entrepreneurs भी हो सकते हैं। नेक्स्ट है objectives and importance of capital market. क्या क्या इंपॉर्टेंस या फिर ऑब्जेक्टिव है कैपिटल मार्केट की। इसमें जैसे आपको फ्री मार्केट इकोनॉमी प्रोवाइड की जाती है, इसमें कोऑर्डिनेशन जो बैलेंस है सेविंग का एंड इन्वेस्टमेंट का बना रहता है, डायरेक्ट फ्लो ऑफ सेविंग जाती है, ठीक है। एंड इसमें नेशनल इनकम जो सेविंग है उसे आप अच्छे तरीके से मोबिलाइज कर सकते हो एंड इंपोर्ट जो है फॉरेन कैपिटल इन्वेस्टमेंट का वो अच्छे तरीके से बना रहता है। नेक्स्ट है फंक्शंस ऑफ कैपिटल मार्केट। क्या क्या फंक्शंस हैं कैपिटल मार्केट के। नंबर वन है mobilisation of financial resources on national wide scale, securing the, पहला है आप फाइनेंशियल जो रिसोर्सेज उसे अच्छे तरीके से मोबिलाइज कर सकते हो नेशनल वाइड चाहे all over the world. Next है सिक्योरिंग फॉरेन कैपिटल, इसमें आप जो फॉरेन कैपिटल है उसे सिक्योर कर सकते हो एंड अपने जो रिसोर्सेज है वो अच्छे तरीके से अलोकेट कर सकते हो, जिससे आप उससे हाई यील्ड या हाई सेटिस्फेक्शन ले सकते हो। नेक्स्ट है कंपोनेंट्स ऑफ कैपिटल मार्केट। क्या क्या कंपोनेंट्स है कैपिटल मार्केट के। नंबर वन है new issue market. New issue market जिसे हम प्राइमरी मार्केट भी कहते हैं। न्यू इशू मार्केट में जिसमें हम अपने कंपनी के शेयर्स फर्स्ट टाइम इशू करते हैं, ठीक है, सिक्योरिटीज़ को फर्स्ट टाइम इशू करते हैं। स्टॉक मार्केट है, सेकेंडरी मार्केट वो मार्केट होती है जिसमें हम एग्जिस्टिंग सिक्योरिटीज़, हमारी पहले से सिक्योरिटीज़ हमने थोड़ी और री इशू कर दी, वो सारी चीज़ें। डेरिवेटिव मार्केट का क्या मतलब होता है, तो इस प्राइमरी मार्केट सेकेंडरी मार्केट मैंने ऑलरेडी आपको पढ़ा दिया था, डिस्क्रिप्शन में लिंक आप वहाँ से देख सकते हो। अब हम सीधा पढ़ेंगे डेरिवेटिव मार्केट्स। डेरिवेटिव मार्केट आपको फाइव मार्क्स के लिए इंपॉर्टेंट है। तो डेरिवेटिव मार्केट का क्या मतलब होता है, जैसे कि फॉर एग्जांपल मान लो शुगर है, ठीक है, शुगर आप क्या कर रहे हो, अब शुगर जैसे कि मान लो शुगर है, शुगर किससे बनती है? शुगर केन से बनती है। अगर शुगर केन का प्राइस अप जाएगा तो शुगर का प्राइस भी क्या जाएगा? अप जाएगा। अब शुगर के लिए एक एसेट होता है, मतलब अंडरलाइंग एसेट का मतलब होता है उस एसेट से ही दूसरा प्रोडक्ट बनना। जैसे शुगर से, शुगर केन से शुगर बननी है तो शुगर के लिए अंडरलाइंग एसेट क्या होगा? शुगर केन। अगर अंडरलाइंग एसेट यानी कि शुगर केन, गन्ने का अगर प्राइस अप जाएगा, शुगर का प्राइस भी अप जाएगा। अगर गन्ने का प्राइस कम जाएगा अंडरलाइंग एसेट का, तो शुगर का प्राइस भी क्या होगा? कम जाएगा। तो ये होती है डेरिवेटिव मार्केट जो किस पर डिपेंड होती है? अंडरलाइंग एसेट पे, ठीक है। नेक्स्ट है government securities market. Government securities market एक ऐसा इंस्ट्रूमेंट होता है जो इशू करती है central government, state government and semi government bodies. ये पब्लिक सेक्टर भी इशू कर सकते हैं, ठीक है। एंड इसमें जो गवर्नमेंट सिक्योरिटीज़ हैं वो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती हैं। स्टॉक मार्केट अगर इंडिया की बात करें, fund mobilise issue of government securities, मतलब कह सकते हो गवर्नमेंट जितने भी सिक्योरिटीज़ को इशू करती हैं वो कह सकते हो एट्टी परसेंट जो है टोटल फंड्स मोबिलाइज किए जाते हैं स्टॉक एक्सचेंज में। मतलब जितने भी स्टॉक एक्सचेंज में लिस्टेड है एट्टी परसेंट या उससे थोड़ा कम या ज़्यादा कौन सी होती है? गवर्नमेंट सिक्योरिटीज़ ही होती हैं। ये जो फंड्स है वो मोबिलाइज किए जाते हैं ताकि short term funds and long term needs को गवर्नमेंट की को फुलफिल किया जाए, ठीक है। एंड जो गवर्नमेंट सिक्योरिटीज़ होती हैं इन्हें सेफेस्ट माना जाता है क्योंकि इसमें जो आपको पेमेंट है प्रिंसिपल अमाउंट भी रीपेबल होता है और साथ में इंटरेस्ट भी मिलता है। फीचर्स क्या क्या है गवर्नमेंट सिक्योरिटी मार्केट के? पहला है गवर्नमेंट सिक्योरिटी एक मार्केटेबल डेट इंस्ट्रूमेंट है। गवर्नमेंट सिक्योरिटी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है फाइनेंशियल मार्केट में क्योंकि Reserve Bank of India on the behalf of government इसे इशू करता है। एंड ये सेफेस्ट होती है क्योंकि इसमें आपको इंटरेस्ट के साथ आपका जो प्रिंसिपल अमाउंट है वो भी वापस मिल जाता है। जो इसकी फेस वैल्यू होती है इस सिक्योरिटीज़ की वो हंड्रेड या फिर थाउजेंड होती है। गवर्नमेंट सिक्योरिटीज़ सेफेस्ट होती हैं क्योंकि इसमें जैसे मैंने आपको बताया इंटरेस्ट भी मिलेगा और पेमेंट भी मिलेगी, ठीक है। एंड जो गवर्नमेंट सिक्योरिटीज़ हैं ये स्टॉक सर्टिफिकेट या प्रोमिसरी नोट में इशू होती हैं, ठीक है। तो गाइस ये था आपका गवर्नमेंट सिक्योरिटीज़ मार्केट। तो गाइस आज की वीडियो में इतना ही। जो इसका नेक्स्ट पार्ट है इसी चैप्टर का वो हम नेक्स्ट वीडियो में कवर करने वाले हैं। And financial market and services की फुल प्लेलिस्ट का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में आपको प्रोवाइड कर दी है, जहाँ पे उसको देख सकते हैं, जिसमें आपको सारे चैप्टर्स, म्यूचुअल फंड्स, फैक्टरिंग, सारे चैप्टर्स उसमें मिल जाएंगे। सो आज की वीडियो में इतना ही। Thanks for watching this video guys and don't forget to like, subscribe and share.